इस वीडियो में ऑफिशियल नोटिफिकेशन बताएंगे CA Exam September 24 का एग्जाम फॉर्म फी कितना होगा, चाहे CA Foundation का फिल करते हो सितंबर 24 में या इंटरमीडिएट का या unit wise exam form fill करोगे तो कितना पेमेंट करना पड़ेगा और क्या एग्जाम फॉर्म फी में कुछ भी चेंज हुआ है या अपडेट हुआ है, इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लीजिएगा। और हाँ, सबसे पहले जान लेते हैं आपके एग्जाम डेट और एग्जाम फॉर्म डेट के बारे में। जैसे कि स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है CA Foundation September 24 का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है 13 सितंबर से। आपके स्क्रीन पे एग्जाम डेट शीट शो कर रहा है। CA इंटरमीडिएट ग्रुप 1 का 12 सितंबर से, ग्रुप 2 का 19 सितंबर से। और आप लोगों का exam form filling CA intermediate September 24 का कब से स्टार्ट हो रहा है? 7 जुलाई से, और आखिरी डेट रहेगा 20 जुलाई 2024 विदाउट लेट फाइन। 23 जुलाई तक आप लोग with late fine exam form fill कर सकते हो। CA Foundation का कब से स्टार्ट हो रहा है? 28 जुलाई 2024 से, और आखिरी डेट रहेगा विदाउट लेट फाइन 10 अगस्त 2024। 13 अगस्त तक आप लोग late fine exam form fill कर सकते हो। CA Intermediate September 24 का कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, 7 जुलाई 2024 को वीडियो आ जाएगा कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना। CA Foundation September 24 का कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, 28 जुलाई 2024 को वीडियो आ जाएगा और उस वीडियो को देखने के बाद एग्जाम फॉर्म फिल कीजिएगा। अब लेटेस्ट नोटिफिकेशन शो कर रहा है CA Exam September 24। जैसे कि बच्चों आप लोगों को पता है इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन का एग्जाम सितंबर 24 में हो रहा है। क्या होगा एग्जाम फी? सबसे पहले अगर आप लोग इंटरमीडिएट का कोई एक ग्रुप, चाहे ग्रुप 1 या ग्रुप 2 का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 1500 रुपया एग्जाम फी है। या नहीं तो unit wise exam form fill करेंगे, चाहे यूनिट टू डी में एग्जाम दे रहे हो, यूनिट 3 में एग्जाम दे रहे हो, एक्सेप्ट 2 को छोड़ करके आपको 1500 रुपया। यूनिट वाइज में भी आपको 1500 या आप ग्रुप वाइज एग्जाम दे रहे हो वहां पे भी 1500 रुपया, सिर्फ यूनिट 2 को छोड़ करके। अब डिटेल में जान लेते हैं। अब यूनिट टू डी अलग हुआ और यूनिट 2 अलग हुआ। अब अपने मन में डाउट मत ले आना। अगर आप लोग बोथ ग्रुप का CA इंटरमीडिएट का एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 2700 और साथ में यूनिट 2 में एग्जाम फॉर्म फिल करोगे तो 2700। यानी कि हम लोग जान लिए कि इंटरमीडिएट का कोई भी group wise exam form fill करेंगे या यूनिट वाइज तो 1500 रुपया सिर्फ यूनिट 2 को छोड़ करके, या बोथ ग्रुप का एग्जाम फॉर्म फिल करेंगे तो 2700 और साथ में यूनिट 2 में एग्जाम फॉर्म फिल करेंगे तो 2700। अब जान लेते हैं CA Foundation September 24 का। अगर आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल करते हो और पूरे इंडिया में कहीं भी आप सेंटर सेलेक्ट करते हो then आपको 1500 रुपया। और सीए का एग्जाम सेंटर कहाँ पे होगा, कैसे सेलेक्ट करना, मैंने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना रखा है कि आपके स्टेट या आपके सिटी में है या नहीं है, इसके बारे में कैसे पता करें। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी इंटरमीडिएट ओवरसीज और फाउंडेशन ओवरसीज वाले को कितना पे करना होगा आपके स्क्रीन पे शो कर रहा होगा।
ठीक है, हम लोग जान लिए कि एग्जाम फ़ी के बारे में, लेकिन जिस दिन से एग्जाम फॉर्म ओपन होगा CA intermediate का और CA foundation का, उसी दिन डिटेल वीडियो आ जाएगा कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना। और हाँ स्टूडेंट्स, जो लास्ट डेट है विदाउट लेट फाइन, वहां तक अगर आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर ले तो अच्छी बात है, नहीं तो जो एग्जाम फीस शो कर रहा है उसमें 600 एडिशनल ऐड कर लेना, लेट फाइन चार्ज लग जाएगा, लेट फाइन। और कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, मैं बार बार बोलता हूं, वीडियो देख के ही आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। और Chartered studies का Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इस पीडीएफ को मैं वहीं पे शेयर कर रहा हूं। Telegram पे सर्च करना है Chartered studies और ज्वाइन कर लीजिए, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में Chartered studies के Instagram को जरूर फॉलो कीजिएगा, कोई एडिशनल डाउट हो तो आप वहां पर मुझे मैसेज कर सकते हो। और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो।